सब्सक्राइब करो साड़े यूटुब चैनल नों ते बेल आइकन नों दबा के नवे अतितासा वीडियो सब तुम पहिला पाओं वाई कुछी के खाल सा अक्षी कुमार की फिल्म केसरी भी इसी रियल लाइफ बैटल पर बेस्ट है इस वीडियो में हम आपको बैटल ओफ सारा गड़ी की कहानी बताएंगे तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखें 28 सदी में जब ब्रिटिशेस ने भारत को कबजे में किया उसके बाद से ही उनकी नजर अफगानिस्तान पर थी कही बार उनके बॉर्डर एरिया पर ब्रिटिश सैना अटैक कर दिया करती थी जिसके कारण अफगान के लोगों में बहुत गुसा था इसी वज़े से अफगानियों ने कही बार ब्रिटिश इंडियन आर्मी पर अटैक भी के इसके बाद अफगान इंडियन बॉर्डर पर टेंशन बढ़ गई ये बॉर्डर एरिया पहाडों से गिरा हुआ था जहां दो किले हुआ करते थे फोर्ट गुलिस्तान और फोर्ट लोखार जिनका निर्मान महाराजा रजिस सिंग ने अपने कारेकाल में करवाया था दोनों ही जगा ब्रिटिश सैना ने अपने सोल्जर स्तेनाद किये हुए थे ये दोनों किले पहाडों पर थे जिसकी वज़े से कम्निकेट करना मुश्किल हो जाता था इसलिए दोनों किलों के बीच के माउंटेन रेंज पे एक और किला बनाया गया जिसका नाम रखा गया सारा गड़ी फोर्ट सारा गड़ी पे 21 सिक्स सोल्जर स्तेनाद हुआ करते थे जिनका में इनकाम फोर्ट लोखार्ट और फोर्ट गुलिस्तान को सिगनल देना होता था उस समय टेलिफोन और कोई इलेक्ट्रोनिक टेकनलोजी का होना पहाडों पे पॉसिबल नहीं था तो ये सिगनल्स मिरर के थ्रू दिये जाते थे जिस प्रोसेस को हिलियोग्राफी कहा जाता है फोर्ट गुलिस्तान और फोर्ट लोखार्ट के कमपैरिजन में फोर्ट सारगड़ी में बहुत कम सोल्जस तैनाथ थे तो अफगानियों ने इस फोर्ट पे अटेक करना सही समझा क्योंकि अगर उन्हें फोर्ट सारगड़ी मिल जाता तो दोनों में फोर्ट का कम्मिकेशन रुक जाता और अफगानियों के लिए यह एक बड़ी जीत होती इसी तरह से 12 स्टंबर 1897 की सुबह फोर्ट सारगड़ी पे तैनाथ 26 सोल्जस की रेजिमेंट ने अपने सामने 10,000 अफगानियों को बैटल के लिए आते होए देखा और उनोंने फोर्ट लोखाड़ पे सिगनल भेजा कि उन्हें और सोल्जस की जरूरत है क्योंकि 10,000 के सामने 21 सोल्जस का सर्वाइब करना मुश्किल था पर ब्रिटेश आर्मी को 7-8 घंटे चाहिए थे क्योंकि इतने सारे सोल्जस को एक साथ भेजने में भी टाइम लगना था जिसके बाद सिक्र रेजिमेंट के लीडर हवलदार इशर सिंग ने एलान किया कि हम चाहे 21 ही हों लेकिन 10,000 सैनिकों से अंतिम सांस तक लड़ेंगे हवलदार इशर सिंग को भी पता था कि ये लड़ाई उनके लिए सोसाइड मिशन की तरह हैं पर वो उनमें से नहीं थे जो जंग के दोरान मैदान चोड़ कर भाल जाएं उन्होंने 21 सोल्जेस के साहती लड़ना शुरू किया जिसमें से कई सोल्जेस तो जंग के लिए त्यार ही नहीं किये गये थे किसी का काम खाना बनाना था तो किसी का मैसेज डिकोड करना था पर इस बैटल के लिए सबी ने अपनी जान लगा दी क्योंकि उनका मेंन मकसद दुश्मनों को किसी भी हाल में आगे बढ़ने से रोकना था इस लड़ाई की शुरुवात में ही देरो अफगानियों को six soldiers ने मार गिराया गोली और सैनिकों की कमी के कारण अफगानी दीरे दीरे किले के नजदी पहुंच चुके थे उन्होंने दो बार किले के दर्वाजे को तोड़ने की कोशिश भी की पर उनसे ये नहीं हो पाया उसके बाद उन्होंने किले की दिवार तोड़कर एंट्री पाली उसी दोरान कई सिक सैनिक भी मारे गए अब situation यह थी कि सिक सैनिकों के पास गोलियां खतम हो चुकी थी तो उन्होंने अपनी लड़ाई तलवारों और बिना हत्यारों के ही जारी रखी किले के अंदर भुसने के बाद भी सिक सैनिकों ने अफगानियों को कई घंटों तक कड़ी चुनोती दी और जखमी होते हुए इशर सिंग और उनकी रेजिमेंट लड़ती रही बीस फौजी शहीद हो गए केवल सिगनल मैन गुर्मुक सिंग ही बचे थे सिगनल मैन गुर्मुक सिंग ने कर्नन हाटन को सिगनल दिया कि मेरे साथ ही शहीद हो चुकी है मैं अकेला बचा हूँ, मुझे सिगनल बंद करने का हुकम दिया जाए ताकि मैं भी अपने साथियों के साथ शामिल हो जाऊं। सो उन्होंने सिगनल बंद करके बोले सो निहाल सत्ष्रियकाल का जेकारा लगाया और बंदूकों के बोनट से 20 से जादा दुश्मन धेर कर दिये। लड़ाई के खत्म होने के बाद ब्रिटिश सैना के जवान किले पर पहुंचे और उन्होंने सिच्वेशन को कंट्रोल में लिया क्योंकि इतने घंटों की लड़ाई में कई अफगानी सोलजर्स ठक चुके थे और कई वापिस भाग चुके थे जिसके कारण उनके पास ना नहीं कोई रननेती बची थी बैटल ओफ सारागड़ी की उस समय पूरी दुनिया में चर्चा हुई थी क्योंकि यह बहुत हैरान करने वाली लड़ाई थी जहां 21 सोल्जर्स ने 10,000 अफगानी सैन्यक को हरा दिया था इस बैटल के बाद उन 21 सोल्जर्स को इंडियन ओर सारागड़ी की खबर जब लंडन ब्रिटिश पार्लियमेंट पूंची तो दोनों सद्नों में मेंबर्स ने खड़े होकर सम्मान के तौर पर शहीदों को शधांजली दी दुनिया भर में इस लड़ाई को परकाशित किया गया इस बहादुरी के दास्ता फ्रांस के स्कूल के इस लेबस में पढ़ाई जा रही है युनेसको ने इसे दुनिया की बहतरिन आर्ट लड़ाईों में शामिल किया है आपको हमारी वीडियो कैसी लगी लाइक और कमेंट करके जुरूर बताएं ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल अमरित कथा को सब्सक्राइ करना नापको लें धन्यवाद